हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं मैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और उतनी अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी और सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी में आपको मजा आने लगा होगा। मैं उम्मीद ये भी करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, अपने घरों में होंगे और अगर कहीं बाहर जा रहे होंगे तो आप मास्क का प्रयोग भी कर रहे होंगे। मैं बार बार ये बातें इसलिए आपसे कहता हूं कि आप कम से कम भीड़ में जाएं, क्योंकि आप देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों से कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। हालांकि पैनिक होने की कोई आवश्यकता नहीं है, पर फिर भी हम लोग एहतियात के तौर पे अपनी सुरक्षा को देखते हुए हम कहीं पे भी अगर भीड़ में या बाहर जाने की आवश्यकता पड़ रही है तो हम लोगों को मास्क लगा के रखना चाहिए, साथ ही साथ सैनिटाइज़र का प्रयोग भी करते रहना चाहिए। बैच फोर के क्लासेस शुरू हो गई हैं बाईस अप्रैल से। एडमिशन जल्दी ही क्लोज हो जाएंगे और एडमिशन क्लोज हो उससे पहले आपको क्या करना है, उस बैच में एनरोल हो जाना है अगर आपको दो हज़ार चौबीस का अटेम्प्ट देना है तो। अच्छा, उससे पहले आपको एनरोल होते समय ये बात ये ध्यान रखनी है कि आपको कोड कौन सा यूज़ करना है। तो आपको कोड यूज़ करना है, कोड एम बी लाइव आपको यूज़ करना है। तो आप जैसे ही code M B live use करेंगे, M B live code use करते ही जो कोर्स की ओरिजिनल प्राइस है तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, उससे घट के वो हो जाएगी मात्र अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो ज़्यादा समय आपके पास नहीं है, अगर आपको दो हज़ार चौबीस का अटैम्प्ट देना है तो यूज़ कीजिए कोड एम बी लाइव और मात्र अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में कोर्स में एनरोल हो जाइए। हम लोग बात कर रहे थे हमारे टॉपिक पे जिसका नाम है जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस, या मैं कहूँ भू आकृति विज्ञान के बारे में हम लोग, भू आकृति प्रक्रियाओं के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। इसमें हमने बहुत अच्छे से समझा पहले अंतर्जातीय प्रक्रियाओं के बारे में, अंतर्जातीय बलों के बारे में या अंतर्जातीय बलों के कारण जो संचलन होता है उसके बारे में हमने बहुत अच्छे से समझ लिया था। हम लोगों ने बहिर्जातीय बलों में भी अपक्षय के बारे में अच्छे से पढ़ लिया था, अपरदन के बारे में अच्छे से पढ़ लिया था। और जो हमारा लास्ट टॉपिक है आज वो है वृहद संचलन, या जिसको कहा जा सकता है mass movement, उसके बारे में आज हमको पढ़ना है। लेकिन यहाँ पे आ, mass movement पे ये जो चैप्टर है जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस, ये ख़त्म हो जाएगा और इसके बाद हम लोग एक नया जो बहुत ही जियोमॉर्फोलॉजी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें हम लोग फिर से स्थल आकृतियों के बारे में बात करेंगे। बहुत सारी स्थल आकृति और बहुत सारे कारकों की हम लोग बात करेंगे, वो बात हम करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। तो आज हम लोग शुरू करते हैं बहिर्जातीय प्रक्रियाओं से और इसको रिवाइज करते हुए आज हम इस चैप्टर को रैप अप कर देंगे, इसको समाप्त कर देंगे। तो हमें पता है कि बहिर्जातीय प्रक्रिया या मैं कहूँ एक्सोजेनिक प्रोसेसेस क्या होते हैं। एक्सोजेनेटिक जो प्रोसेसेस होते हैं ये किसका, ये भी किसका एक पार्ट है, या मैं कहूँ ये भी किसका एक हिस्सा है, ये भी अनाच्छादन का एक हिस्सा है। हमने देखा था इनको जो ऊर्जा प्राप्त होती है वो कहाँ से प्राप्त होती है, इनको ऊर्जा प्राप्त होती है सौर से, सूर्य से इनको ऊर्जा प्राप्त होती है, इसलिए इसको सौर ऊर्जा कहा जाता है। बहिर्जातीय संचलनों के बारे में, बहिर्जातीय प्रक्रियाओं के बारे में हमने ये जाना था कि जो भूपटल पर भूपटल पर जो भी विषमताएं पैदा होती हैं उन विषमताओं को उन विषमताओं को समाप्त करने का काम कौन करेगा? उन विषमताओं को समाप्त करने का ये है सब कौन, क्या है ये ये है विषमता। और इस ये विषमता कहाँ से आई? ये आई अंतर्जातीय बलों के कारण। इन विषमताओं को कम करना है तो इन विषमताओं को कम कौन करेगा? इन विषमताओं को कम करेगा आपका एक्सोजेनिक, एक्सोजेनिक या कहूँ एक्सोजेनेटिक या मैं कहूँ बहिर्जातीय बल। इन विषमताओं को क्या करेंगे? कम करने की कोशिश करेंगे और भूपर्पटी को किस प्रकार पता बनाने की कोशिश करेंगे? समतल बनाने की कोशिश करेंगे, सपाट बनाने की कोशिश करेंगे। ये जो आ, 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 अनाच्छादन होता है ये कितने प्रकार का देखने को मिलेगा आपको? दो प्रकार का देखने को मिलेगा, स्थैतिक और डायनेमिक। स्टैटिक का मतलब क्या होता है? स्टैटिक का मतलब ये है कि वहीं पे उसी स्थान पर, अगर ये मान लीजिए भूपर्पटी है और शैल और चट्टान यहीं पे स्थित है, ये शैल और चट्टान यहीं पे इसका अनाच्छादन शुरू हो जाए तो इसको आप क्या कहोगे? इसको आप कहोगे स्टैटिक। क्या कहोगे? स्टैटिक। और दूसरा केस क्या हो सकता है? दूसरा केस ये हो सकता है कि मान लीजिए ये शैल यहाँ पे थी और किन्हीं कारकों द्वारा ये एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाई गई और ले जाते समय क्या हुआ, बहुत सारे अवसाद बन गए, बहुत सारे इसके टुकड़े हो गए और फिर इनके अवसादों को भी बहुत सारे कारकों द्वारा एक जगह से दूसरे स्थान ले जाया गया। तो इस प्रकार के अनाच्छादन को आप कैसा कहोगे? गतिशील कहोगे या डायनेमिक कहोगे। हमने बात करी थी सबसे पहले अपक्षय की। अपक्षय में हमने बात करी थी वेदरिंग की। अच्छा, हमने ये भी बात करी थी ये वेदरिंग जो होती है, ये अपक्षय जो होता है ये प्राथमिक अवस्था है किसकी? अनाच्छादन की। इसी से मिट्टी का निर्माण होता है, इसी से खनिजों का निर्माण होता है। हमने ये भी देखा था कि ये कैसा प्रोसेस है, हमने उसको नाम दिया था इन सीटू। इन सीटू अपने ही स्थान पे ये हो रहा है, इसलिए इसको नाम क्या दिया गया? इन सीटू इसको नाम दिया गया। हमने ये भी देखा था कि अपक्षय कितने प्रकार से होता है, तीन प्रकार से अपक्षय होता है, भौतिक अपक्षय, रासायनिक अपक्षय और जैविक अपक्षय की हमने बात करी थी। भौतिक अपक्षय देखते हुए हमने चार केसेस देखे थे कि जब तापमान में परिवर्तन होगा तो शैलें क्या होंगी, संकुचित होंगी, और कभी-कभी जब तापमान बढ़ जाएगा तो क्या होंगी, शैलें प्रसार करेंगी, उनमें एक्सपेंशन होगा। जब ये कॉन्ट्रैक्शन और ये एक्सपेंशन होता है तो क्या होता है, शैलें टूटना शुरू हो जाती हैं और क्या शुरू हो जाता है, उनका अपक्षय शुरू हो जाता है। वहीं पे हमने बात करी थी जल का क्रिस्टलीकरण।
कुछ लोगों ने मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछा था कि सर ये जल का क्रिस्टलीकरण एक बार फिर से समझा दीजिए आप, तो मैं आपको बताता हूँ फिर से। देखिए, मान लीजिए ये शैल है कोई, शैलों में कुछ इस प्रकार के क्या हो सकते हैं, इस प्रकार से कुछ क्रैक्स हो सकते हैं इसमें। तो मान लीजिए इस शैल में भी इस प्रकार से कुछ क्रैक बने हुए हैं। अब जब बारिश होगी, या मैं कहूँ क्या होगी, बारिश जब होगी तो ऊपर से पानी बरसेगा, और ये जब पानी जब बरसेगा यहाँ पे, तो ये पानी धीमे धीमे कहाँ जाएगा, इस क्रैक के अंदर भी आने की कोशिश करेगा, इन दरारों के अंदर भी आने की कोशिश करेगा। जब तापमान क्या होगा, तापमान कम होना शुरू होगा, तापमान कैसा शुरू होगा, कम होना शुरू होगा, तो जो पानी यहाँ पे भर चुका था, यहाँ पे क्या भर चुका है, पानी भर चुका है। अब ये जो पानी है ये धीमे धीमे इसका क्या बनना शुरू हो जाएगा, ये ठोस अवस्था में परिवर्तित होना शुरू हो जाएगा। क्या बनना शुरू हो जाएगा, इनके क्रिस्टल बनना शुरू हो जाएंगे। क्या बनना शुरू हो जाएंगे, इनके क्रिस्टल बनना शुरू हो जाएगा। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, क्रिस्टलीकरण कहा जाता है। जब क्रिस्टल बनना शुरू होगा, जब ठोस में परिवर्तित शुरू होगा, तो ये जो आप क्रैक की साइज देख रहे हो, इन दरारों की जो आकृति आप देख रहे हो, ये धीमे धीमे क्या होंगी, ये धीमे धीमे बढ़ने लग जाएंगी। धीमे धीमे क्या होंगी, बढ़ने लग जाएंगी। इसी प्रकार ये जो क्रैक है ये बढ़ने लग जाएगा और धीमे धीमे क्या शुरू हो जाएगा, आप देखोगे अपक्षय शुरू हो जाएगा, अपक्षय शुरू हो जाएगा। बड़ी जो शैल है छोटे छोटे अवसादों में, किनमें, अवसादों में, या मैं कहूँ छोटे छोटे सेडिमेंट्स में, छोटे छोटे किनमें, सेडिमेंट्स में कन्वर्ट हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी। इसी को कहा जाता है जल का क्रिस्टलीकरण। इसके बाद हमने बात करी थी दबाव में कमी। वो चट्टानें जो पहले नीचे दबी हुई थी बड़ी बड़ी चट्टानों के, अब जब ये बड़ी चट्टानें ऊपर से हट गई तो इनके दबाव में कमी हो गई और अब इनका आसानी से क्या हो सकता है, अपक्षय हो सकता है। वनस्पति और जीवों द्वारा यांत्रिक क्रिया, हमने वो हाथी का एग्जाम्पल लिया था, उस हाथी के एग्जाम्पल में हमने देखा था जो शैलें हैं, जो चट्टानें हैं, उनका क्या शुरू हो गया, अपक्षय शुरू हो गया है। इसके बाद हमने बात करी थी कौन से अपक्षय की, रासायनिक अपक्षय की बात करी थी, या मैं जिसको कह सकता हूँ केमिकल वेदरिंग की हम लोगों ने बात करी थी। केमिकल वेदरिंग की बात करते हुए हमने देखा था केमिकल वेदरिंग कितने प्रकार की होती है, केमिकल वेदरिंग चार प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है आपको याद होना चाहिए, हाइड्रेशन, हाइड्रेशन, हाइड्रोलाइसिस, ऑक्सीडेशन और कार्बोनेशन एंड डीकार्बोनेशन।
हाइड्रेशन को हमने क्या बोला था, अगर आपको याद है तो हमने हाइड्रेशन को बोला था जल योजन, हाइड्रोलाइसिस को बोला था जल अपघटन, ऑक्सीकरण और कार्बोनेशन। तो हाइड्रेशन को क्या बोला था? जल योजन। जल का क्या हो रहा है, जल का जो अणु है वो जुड़ रहा है, उसका योग हो रहा है। अगर जल से क्रिया हो रही है तो उसको आप बोलोगे जल अपघटन। ऑक्सीजन अगर जुड़ रही है तो इसको आप क्या कहोगे, ऑक्सीकरण इसको कहोगे। और ऑक्सीकरण हमने देखा था कौन सी धातु में ज्यादातर होता है, जिसमें लोहा आपको देखने को मिलेगा, लौह यौगिक जिसमें देखने को मिलेगा, आयरन की मात्रा जिसमें वहां पे बहुत आसानी से क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन उसका हो जाएगा, ऑक्सीकरण उसका हो जाएगा। जल योजन और हाइड्रोलाइसिस कहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगा, ज़्यादातर ये आपको देखने को मिलेगा कैल्शियम युक्त जो चट्टानें होती हैं वहाँ पे बहुत आसानी से आप देखोगे उनका गलना शुरू हो जाता है, वो घुलने लग जाती हैं पानी के साथ, तो वहाँ पे बहुत आसानी से जल योजन हो जाता है और जल अपघटन हो जाता है। तो जल योजन के भी हमने बात करी थी, कौन सी चट्टान देखने को मिल रही है यहाँ पे आपको, कैल्शियम सल्फेट की चट्टान देखने को मिल रही है, जो बाद में किसमें परिवर्तित हो गई, आपको याद होना चाहिए कैल्शियम सल्फेट में जब जल जुड़ेगा तो ये किसमें परिवर्तित हो जाएगा, ये परिवर्तित हो जाता है डॉट, यहाँ पे डॉट लगाते हैं और H2O, ये क्या बन चुका है, ये बन चुका है जिप्सम। क्या बन चुका है, जिप्सम बन चुका है, इसमें पानी जुड़ चुका है। किसमें पानी जुड़ा है, कैल्शियम सल्फेट में पानी जुड़ चुका है, जल योजन हो चुका है। जल अपघटन पानी की, पानी के साथ अगर अभिक्रिया हो रही है तो आप उसको क्या कहोगे, हाइड्रोलाइसिस कहोगे, जल अपघटन कहोगे। ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण पता है कि क्या जुड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे जुड़ेगा ऑक्सीजन। क्या जुड़ेगा, ऑक्सीजन। अगर जुड़ जाता है किसी के साथ तो उसका क्या हो गया, ऑक्सीकरण हो गया है, उसका ऑक्सीडेशन हो गया है। अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी है तो उसमें आपने ये भी पढ़ा हुआ है एक रिडक्शन होता है जहाँ पे हाइड्रोजन जुड़ती है। तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, अपक्षय में ऑक्सीडेशन की बात हो रही है, ऑक्सीकरण की यहाँ पे बात हो रही है। वहीं पे हमने बात करी थी कार्बोनेशन और डी कार्बोनेशन की, जहाँ पे हमने ताजमहल के एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करी थी कि पानी H2O और कौन सी गैस के साथ मिलता है, ये सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलता है, जिससे क्या बनता है, जिससे कार्बनिक अम्ल बनता है, H2CO3 बनता है। और H2CO3 किसके साथ रिएक्शन करता है, H2CO3 calcium carbonate के साथ जब रिएक्शन करेगा, कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट आप कह सकते हो जो संगमरमर होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट है। और ये कैल्शियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनाता है, CaHCO3। और ये जो कैल्शियम बाइकार्बोनेट है ये आपको देखने को मिलेगा, ऐसे आप जब हाथ लगाओगे ताजमहल में तो आपको पाउडर पाउडर जैसा कुछ संगमरमर से निकलता हुआ दिखेगा। हमने जैविक गतिविधियों के बारे में भी देखा था, इसमें हमने देखा था केंचुआ, दीमक, चूहे इत्यादि जो जीव होते हैं वो क्या करते हैं, वो आ, आ, पृथ्वी में अब क्या बना के रहते हैं, बिल बना के रहते हैं, चट्टानों को क्या करते रहते हैं, कुरतते रहते हैं। इसी प्रकार मनुष्य द्वारा कृषि की जो कार्य किए जाते हैं उससे भी क्या होता है, अपक्षय होता है। और ऐसे अपक्षय को आप क्या कहोगे, जैविक अपक्षय कहोगे। पेड़ों की जड़ें भी क्या करती हैं, अपक्षय में सहयोग करती हैं। इसके बाद हमने बात करी थी किसकी, इरोजन की बात करी थी, जिसको हमने क्या नाम दिया था, जिसको हमने नाम दिया था अपरदन नाम दिया था। अच्छा, अपरदन के अंतर्गत आ, कौन सी क्रिया हो रही होगी यहाँ पे, यांत्रिक तथा रासायनिक। कौन सी, यांत्रिक और रासायनिक। यांत्रिक मतलब वो चल रहा होगा, उसमें गति हो रही होगी। रासायनिक हो सकती है और हो सकता है रासायनिक ना भी हो, लेकिन हमें पता है अगर अपक्षय की बात की जा रही है तो वहां पे यांत्रिक शब्द का प्रयोग बिल्कुल हम लोग नहीं करेंगे। इसके बाद हम लोग आगे की ओर चलें और हमने देखा था कि बहुत सारे जो विशाल चट्टानें हैं उनको क्या होने के लिए, उनका अपरदन होने के लिए कुछ कारक जिम्मेदार होते हैं। और वो कौन से कारक हो सकते हैं, उनको कहा जाता है भू आकृतिक कारक, जैसे प्रवाहित जल जिनको नदी कह सकते हो, बहता हुआ जल, भूजल, हिमनद, वायु, लहरें और धाराएं। ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या ले जाती हैं, शैलों को ले जाती हैं, शैलों के जो अवसाद हैं उनको ले जाती है। इसके बाद हमने बात करी निक्षेपण क्या होता है। निक्षेपण जब अपरदन से बहुत सारे अवसाद आपके पास पहुंच चुके हैं तो निक्षेपण उनका होना शुरू हो जाएगा। आप समझिए कि हमने कल भी बात करी थी कि ये पहाड़ है, इस पहाड़ से जब नदी बह के आएगी तो नदी अपने साथ बहुत सारे क्या लेके आएगी, नदी अपने साथ बहुत सारे अवसाद लेके आएगी। क्या लेके आएगी, नदी अपने साथ बहुत सारे अवसाद लेके आएगी। नदी अपने साथ बहुत सारे सेडिमेंट लेके आएगी, उनको क्या कहोगे, सेडिमेंट कहते हैं अवसादों को। और नदी क्या है, एक नदी एक कारक है। नदी किसका कारक है, तो हमें पता है नदी किसका कारक है, नदी अपरदन का एक कारक है। यहाँ पे किसका अपरदन हो रहा है, पहाड़ का, पर्वत का अपरदन हो रहा है। जब ये नदी अपरदन के साथ अवसाद लेके आती है तो क्या करेगी, धीमे धीमे डेल्टा जहाँ पे बनेगा उस जगह निक्षेपण उसका करना शुरू कर देगी। क्या करना शुरू कर देगी, निक्षेपण करना शुरू कर देगी, उन अवसादों को लाके जमा कर देगी। तो यही होता है क्या, निक्षेपण की प्रक्रिया। ये सब हम लोग पढ़ेंगे, है ना, इसमें आप घबराना नहीं कि ये जलोढ़ पंख क्या है, ये जलोढ़ मैदान क्या है, डेल्टा क्या है, ये सब चीज़ें हम अगले ही चैप्टर में हम लोग ये पढ़ेंगे, जिसकी मैं बात कर रहा था शुरुआत में कि स्थल आकृतियों के बारे में हम जानेंगे। स्थल आकृतियों में हम सबसे पहले यही शुरू करेंगे कि बहते हुए जल के द्वारा कौन कौन से स्थल आकृतियों का निर्माण होता है। वहाँ पे हम लोग ये बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि क्या होता है जलोढ़ पंख, जलोढ़ मैदान, डेल्टा इत्यादि।
अपरदन कितने प्रकार का होता है? रासायनिक अपरदन, भौतिक अपरदन। हमारे लिए महत्वपूर्ण कौन सा है? भौतिक अपरदन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। भौतिक अपरदन में हमने सबसे पहले देखा था, क्या देखने की कोशिश करी थी? सबसे पहले हमने भौतिक अपरदन में देखने की कोशिश करी थी कोरेजन, जिसको हमने कहा था अपघर्षण। अपघर्षण में हमने देखा था, क्या देखने की कोशिश करी थी कि जो अपरदन के जो शिलाखंड है, जो अपरदन कारक के साथ वो आए हैं और ये आ, अपने संपर्क में आने वाली जो जो शैलें हैं, उन जो जो चट्टानें हैं, उनको क्या आप करने की कोशिश करते हैं, उनका अपरदन करने की कोशिश करते हैं, उनसे टकराते हैं, उनको छोटे छोटे टुकड़ों में परिवर्तित करने की कोशिश करते हैं। तो इस प्रकार के जो अपरदन होता है इसको क्या कहा जाता है? अपघर्षण कहा जाता है या कोरेजन कहा जाता है। अच्छा, इन पदार्थों को आप क्या कहोगे? ड्रिलिंग टूल कहोगे। ये बात आपको याद होनी चाहिए। आपसे पूछा जा सकता है कि ड्रिलिंग टूल कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, तो अपघर्षण में आपको ड्रिलिंग टूल देखने को मिलेगा। इसके बाद हमने बात करी थी सन्नी घर्षण की। सन्नी घर्षण में हमने देखा था जो आप अवसाद हैं, जो कारक के साथ अवसाद आए हैं, वो एक दूसरे से भी क्या करते हैं, टकराते हैं, और जब टकराएंगे तो आप देखोगे कि धीमे धीमे इनकी जो आकृति है वो छोटी होती चली जाएगी। वो क्यों छोटी होती चली जा रही है? क्योंकि वो अवसादों में टकराने के बाद अवसादों में परिवर्तित हो जा रहे हैं। तो इस प्रकार का जो अपरदन हो रहा है इसको क्या कहोगे? सन्नी घर्षण इसको कहोगे। इसके बाद हमने देखा था जलगति क्रिया के बारे में हमने बात करी थी, हाइड्रोलिक एक्शन की हमने बात करी थी। तो हमने देखा था पानी, जब पानी किसी बड़ी दीवार से टकराता है, जब पानी बड़ी दीवार से टकराता है तो उस पर धक्का लगाने की कोशिश करता है, और धक्का लगाता है तो उसमें धीमे धीमे क्रैक बनाने की कोशिश करता है, धीमे धीमे दरारें बनाने की कोशिश करता है। तो इस क्रिया को आप क्या कहोगे? हाइड्रोलिक एक्शन कहोगे। क्या यहाँ पे कोई रासायनिक क्रिया होगी? तो आपको पता होना चाहिए कि जब जल गति क्रिया होती है, नाम ही बता रहा है जल की गति के द्वारा ये क्रिया हो रही है। हाइड्रोलिक एक्शन में आपको किसी भी प्रकार की रासायनिक कोई क्रिया, कोई अभिक्रिया देखने को नहीं मिलेगी। ये है हाइड्रोलिक एक्शन। यहाँ पे आप देख रहे हो समुद्र, समुद्र में लहरें उठ रही हैं और ये लहरें लगातार किस पे टकरा रही हैं? ये जो सहारे में जो दीवार है इससे लगातार टकराती जा रही हैं। जब ये दीवार से टकराती जाएंगी लगातार ये लहरें, तो आप देखोगे धीमे धीमे यहाँ पे क्या डेवलप हो गई, यहाँ पे जो क्रैक है वो डेवलप हो गए, क्रैक बनना शुरू हो गए हैं। इसके बाद हमने बात करी थी गुहिकायन क्रिया की, जिसको कैविएशन कहा जाता है। जब अवसाद है, अवसाद के छोटे छोटे टुकड़े क्या करते हैं, नदी नदी का जो तल है उसमें आ, पानी के बहाव के कारण वो घूमना, अपनी ही जगह पे घूमना शुरू कर देते हैं। तो आपको ऐसा लगेगा कि वो क्या बना रहे हैं, गुफा का निर्माण कर रहे हैं। इस प्रकार कौन कौन से स्थल आकृतियों का निर्माण होता है, तो हमने दो का नाम पढ़ा था। कौन कौन से? एक तो गर्तिकाओं का हमने नाम पढ़ा था जिनको कहा जाता है जल गर्तिका, जिसको पॉट होल्स कहा जाता है। दूसरा हमने कहा था प्लंज पूल, प्लंज पूल को कहा, क्या कहा जाता है, अवनमन कुंड कहा जाता है।
हमने ये भी देखा था कि प्लंज पूल, पहले हमने देखा था पॉट होल का निर्माण कैसा होता है, जलगर्तिकाओं का निर्माण कैसे होता है। यहाँ से नदी बह रही थी और कोई पत्थर या कोई अवसाद या शैल का एक छोटा हिस्सा यहाँ पे रह गया और वो पानी की गति के कारण क्या हुआ, वो उसने अपने ही स्थान पे गोल गोल घूमना शुरू कर दिया। तो आप देख रहे हो कि धीमे धीमे क्या बनाता जाएगा, वो गुफा का निर्माण कर लेगा और यहाँ पे इस प्रकार इस प्रकार की एक आकृति, इस प्रकार के एक स्थल आकृति का निर्माण कर लेगा। इसको क्या कहा जाता है, इसको जल गर्तिकाएं कहा जाता है, इसको पॉट होल्स कहा जाता है। प्लंज पूल हमने देखा था जब पानी या मैं कहूँ बहता हुआ पानी अपने साथ बहुत सारे अवसाद लेके जब चलता है तो वो जब बहुत सारे अवसाद लेके किसी ऊंचाई से जब वो नीचे गिरेगा तो अवसाद के अवसाद भी उसके साथ नीचे गिरेंगे और जहाँ पे अवसाद गिरेंगे वहाँ पे जो भी चट्टाने होंगी उसको क्या करेंगे, वो तोड़ने की कोशिश करेंगे। धीमे धीमे तोड़ के आप देखोगे इस प्रकार की एक आकृति बना देते हैं। आप जब भी देखोगे कोई भी झरना है बड़ा तो वो झरने के सामने आप यहाँ पे पानी गिरता हुआ देखोगे, लेकिन इसके बिल्कुल पीछे का हिस्सा जो होता है वहाँ पे आप देखोगे पानी नहीं गिर रहा है, वो एक प्रकार की छत जैसा कार्य करता है। यहाँ पे एक छत की जैसे निर्माण हो जाएगा और यहाँ पे आपको पानी देखने को नहीं मिलेगा। पानी जो गिरता है वो उससे थोड़ा सा आगे गिरता है, तो वो वाला हिस्सा जहाँ पे आपको पानी गिरता हुआ नहीं देखने को मिलेगा उसको आप क्या कहोगे, प्लंज कूल कहोगे, अवनमन कुंड कहोगे। इसके बाद हमने बात करी थी अपवाहन की या डिफ्लेशन की बात करी थी, तो ये कौन सी जगह पे आपको देखने को मिलेगा, ये शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे जो पवनें होती हैं, पवनें अपने साथ जो छोटे छोटे अवसाद हैं वो एक जगह से दूसरी जगह लेके चली जाती हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि पवनें जो हैं वो कितनी गति से बह रही हैं, साथ ही साथ ये डिपेंड करेगा किस चीज़ पे कि जो अवसाद हैं वो कितने बड़े हैं। मान लीजिए अवसाद बहुत बड़ा है तो पवनें उनको एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकती, लेकिन अवसाद बहुत छोटे हैं, जैसे आप देखोगे कि राजस्थान में जो रेगिस्तान है, थार का मरुस्थल है, वहाँ पे आ, जो टीले होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होते रहते हैं, जिनको बरखान हम लोग कहेंगे, आगे हम लोग पढ़ेंगे भी, बरखान उनको कहा जाता है। ऐसे टीले जो समय के साथ एक जगह से दूसरी जगह क्या हो जाते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं, वो कैसे आपको देखने को मिलेंगे, चलित टीले, वो एक जगह देखने को नहीं मिलते। तो जब वो चलते रहते हैं उसके पीछे कौन जिम्मेदार है, कौन सा कारक जिम्मेदार है, तो आप देखोगे इसके पीछे पवन जिम्मेदार है। पवन क्या करती है, उन अवसादों को एक जगह से उठाती है और दूसरी जगह ले जाके रख देती है। अच्छा, जब पवनों की स्पीड बहुत तेज है, पवनें बहुत तेज गति से बह रही हैं, तब तो बहुत आसानी से क्या करेंगे, अवसादों को अपने साथ उठा लेती हैं। लेकिन जब पवनों की गति बहुत धीमी हो गई है, पवनें उन अवसादों को अपने साथ, जो अवसाद का जो लोड है उसको अपने साथ आगे नहीं ले जा सकती, तो क्या करेंगी, पवनें उसी जगह पे उन अवसादों को गिरा देगी, मिट्टी के कणों को गिरा देगी। तो जब बहुत तेज गति से चल रही थी तब तो अवसादों को उन्होंने उठाया, और जब बहुत धीमी हो गई, जब आगे लोड को नहीं ले जा रही है, तो अवसादों को नीचे क्या करेगी, निक्षेपण उनका करना शुरू कर देगी। तो जब अवसाद को एक जगह दूसरी जगह ले जा रही है तो उसको वाहन, वाहन कौन सा है, पवन है, तो अपवाहन, ये ऐसे को कहा जाता है, डिफ्लेशन कहा जाता है।
इसके बाद हमने बात करी थी उत्पाटन की या प्लकिंग जिसको कहा जाता है, ये किसके द्वारा होता है? ये हिमनदों के द्वारा होता है। हिमनदें जब गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, हिमनद जब गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, मान लीजिए ये कोई पर्वत है और इस पर्वत पे ये आपको देखने को मिल रहा है एक हिमनद, और यहाँ पे इस पर्वत पे बहुत सारी क्या थी, बहुत सारी शैलें थी। तो ये जब हिमनद गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे की ओर खिसकना शुरू करेगा, बिल्कुल जैसे नदियां गुरुत्वाकर्षण के कारण क्या होती हैं, आगे की ओर बहना शुरू करते हैं, पर्वतों से नीचे आती हैं, ये जो हिमनद होते हैं ये भी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ड्यू टू ग्रेविटी ये भी क्या नीचे खिसकना शुरू करते हैं। तो ये जब नीचे की ओर खिसकेंगे तो इस शैल को भी अपने साथ उखाड़ के आगे की ओर ले जाएंगे। इसी चीज को क्या कहा जाता है, इसी चीज को कहा जाता है उत्पाटन, या इसी चीज को कहा जाता है प्लकिंग। तो प्लकिंग की प्रक्रिया आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके बाद हमने ये चित्र देखा था, इस चित्र को आपने बहुत अच्छे से समझ लिया था। रासायनिक अपरदन में, रासायनिक अपरदन नहीं, मैं आपको ये बता दूं बहता हुआ जल किस प्रकार से अपरदन कर रहा था हमने ये देख लिया था। भूमिगत जल किस प्रकार से अपरदन करता है ये हमने देखा था। सागरीय जल किस प्रकार से अपरदन करेगा, पवन और हिमा, हिमनद या हिमानी या ग्लेशियर किस प्रकार से अपरदन करेंगे, ये हमने नाम उनके देख लिए थे। इनकी परिभाषाएं आपको पता होनी चाहिए। इनकी परिभाषा StudyIQ IAS Hindi की उस किताब में आपको देखने को मिल जाएंगी। क्या होता है घोलीकरण, घोलीकरण मतलब वो घुल गया है। अपघर्षण क्या होता है, सन्निघर्षण क्या होता है, जलगति क्रिया इन स्लाइड में भी मिल जाएगी आपको और उस किताब में भी बहुत अच्छे से इसकी परिभाषा आपको मिल जाएगी। तो हो सकता है आपसे शॉर्ट नोट्स में, मतलब जहाँ पे आपको बहुत संक्षिप्त में लिखना हो वहाँ पे आपको इनकी परिभाषा लिखने को मिल जाए, तो वो परिभाषाएं आपको पता होनी चाहिए। आज हमको बात करना है किसके बारे में, वृहद संचलन के बारे में बात करना है या mass movement के बारे में हमको बात करना है। अभी तक हमने देखा अपरदन, जब अपरदन हो रहा था, अपरदन में क्या हो रहा था, शैल जो थी उसके अवसाद एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे, या शैल खुद एक जगह से दूसरी जगह जा रही थी और बीच में क्या हो रहा था, उसका जो आकार है वो छोटा होता जा रहा था, वो अवसादों में परिवर्तित होती जा रही थी। लेकिन इसके पीछे कौन जिम्मेदार था, तो उसके पीछे हमने देखा था बहुत सारे कारक जिम्मेदार थे। कौन जिम्मेदार था, बहुत सारे कारक जिम्मेदार थे। उनको आपने किस नाम से जाना था, अपरदन के कारकों के नाम से जाना था। कारक थे, और कौन से कारक थे वो, उनको कहोगे आप अपरदन के कारक, या मैं उनको कह सकता हूं एजेंट्स ऑफ इरोजन। तो एजेंट ऑफ इरोजन में हमने देखा था कौन कौन से एजेंट ऑफ इरोजन हो सकते हैं या कौन कौन से वो कारक हो सकते हैं। तो एक तो हमने सबसे पहले देखा था कौन सा, बहता हुआ जल। अब ये बहता हुआ जल और कुछ नहीं है, क्या है, नदी, नदी है, या इसको कह सकता हूं मैं रिवर। दूसरा हमने देखा था क्या हो सकता है, भूमिगत जल, या जिसको मैं कह सकता हूं अंडरग्राउंड वाटर। अब हो सकता है आपके मन में ये सवाल आए कि सर अंडरग्राउंड वाटर जो होता है वो कैसे क्या कर सकता है, अपरदन कर सकता है। तो हम पढ़ेंगे कास्ट टोपोग्राफी होती है, वो आपको देखने को मिलेगी। कहाँ पे देखने को मिलेगी, जहाँ पे कैल्शियम की चट्टानें। तो कैल्शियम की चट्टानें क्या होती है, पानी में घुल जाती हैं। तो मान लीजिए जमीन के नीचे, जमीन के नीचे क्या है, कैल्शियम की चट्टानें, और जमीन के नीचे क्या पहुंच गया, पानी पहुंच गया, तो पानी के साथ वो घुल के आगे चली जाएंगी। तो वहां पे भूमिगत जल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके बाद आप देखोगे हिमनद, क्या देखोगे आप, हिमनद, इनको कहा जाता है ग्लेशियर। तो हिमनद और ग्लेशियर ये भी आपको, ये भी किसके कारक हैं, अपरदन के कारक हैं। अच्छा, इसके अलावा भी कुछ होते हैं क्या, तो आपको पता होना चाहिए जो पवने हैं, पवन जो होती है वो भी किसका कारक है, अपरदन का एक कारक है। पवने, इनको क्या कहा जाता है, विंड्स कहा जाता है। हालांकि ये हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अगर आपको पता है तो मुझे बताइएगा कि विंड्स और एयर के बीच में क्या डिफरेंस होता है। वही जो पवनें होती हैं, हवा जो होती है, ये एक ही होती हैं विंड्स और एयर, ये अलग अलग होती हैं, तो आप ये मुझे बताइएगा। पवनों के अलावा भी क्या और कोई कारक हो सकते हैं, तो अभी हमको बाकी बहुत सारे हो सकते हैं, आ, हम देखेंगे आगे, नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इतना ही जानिए कि ये कुछ कारक होते हैं, ये क्या करते हैं, अपरदन करते हैं। लेकिन क्या ये जो हाँ, क्रिया है, हमने देखा था पर्वत है, पर्वत से कुछ जो शैलें हैं, यहाँ पे पर्वत में बहुत सारी चट्टानें रखी हुई थी, ये चट्टानें बिना किसी कारक के क्या कभी नीचे आ जाती हैं? तो आपको ये बात बिल्कुल पता है कि नीचे की तरफ कौन सा बल लगता है, गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर लग रहा है। तो कभी-कभी क्या होता है, इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, कौन से बल के कारण, इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, या मैं कहूं due to gravitational force, due to gravitational force, ये जो इस पर्वत पे या किसी भी ऊंचाई पे स्थित जो भी शैलें हैं, जो भी चट्टानें हैं, वो क्या करती हैं, अपनी जगह छोड़ के वो नीचे की ओर गति करना शुरू कर देती हैं। इस प्रकार के संचलन को आप क्या कहते हो, इस प्रकार के संचलन को आप कहते हो वृहद संचलन, इसको कहा जाता है mass movement. यहां पे आपको एक बात याद रखनी कि यहाँ पे और कोई कारक जिम्मेदार नहीं है, सिर्फ क्या जिम्मेदार है, गुरुत्वाकर्षण बल जिम्मेदार है, ग्रेविटेशनल फोर्स जिम्मेदार है। हाँ, ये हो सकता है कि इस गुरुत्वाकर्षण बल के साथ साथ वो कारक भी कार्य कर रहे हों, लेकिन जिम्मेदारी किसकी रहेगी यहाँ पे, सिर्फ गुरुत्वाकर्षण बल की रहेगी। आप, आप डेफिनेशन अगर देखोगे, इसकी परिभाषा अगर देखोगे तो आप सबसे पहले जो शब्द देख रहे हो कौन सा देख रहे हो, जब गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव में शैलों का वृहद मलबा, या इनको कहा जाता है डेब्रीज, जो अवसाद हैं, छोटे छोटे जो कण, जो छोटे छोटे हिस्से हैं किसके, शैल के, उनको डेब्रीज कहा जाता है। पदार्थ किसी ढाल के सहारे सामूहिक रूप में नीचे की ओर लुढ़कते हैं तो उसे वृहद संचलन कहते हैं। वृहद संचलन की गति विविधता में पाई जा सकती है, बिल्कुल विविधता हो सकती है। क्यों हो सकती है विविधता? मान लीजिए किसी का ढाल बहुत तीव्र है तो वहां से बहुत तेजी से क्या होगा, ये जो डेब्री है, जो मलबे हैं, जो अवसाद है, वो बहुत तेजी से आएंगे। अगर जो ढाल है वो धीमा है, स्लो है स्लोप, तो बहुत धीमे धीमे वो आएंगे। ये धीमी से तीव्र गति में हो सकते हैं। वृहद संचलन में फिर से गुरुत्वाकर्षण की मुख्य भूमिका होती है। इसके अंतर्गत कोई अन्य भू आकृतिक कारकों जैसे बहता हुआ जल, हिमानी, वायु, लहरें, धाराएं आदि द्वारा प्रवाहित मलबों को या डेब्रिस को सम्मिलित नहीं किया जाता। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें सिर्फ कौन से डेब्री आप लेके चलोगे या कौन से अवसाद लेके चलोगे जो किसके कारण नीचे आ रहे हैं, जो सिर्फ गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे की ओर गति कर रहे हैं, नीचे की ओर लुढ़क रहे हैं। तो इस प्रकार समझ लीजिए आप, यहाँ पे कोई चट्टान थी, वो क्या हुई, नीचे की गति और नीचे की ओर गति करना शुरू कर दिया। उसने क्यों नीचे की ओर गति करना शुरू कर दिया? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर गति कर रहा था। यहाँ पे भी वो गति कर सकती है नीचे की ओर। यहाँ पे भी आप देखोगे कि अगर पानी बहुत ज्यादा हो गया, पानी से संतृप्त हो गई, तो वो मिट्टी क्या होगी, नीचे की ओर गति करेगी। इसी प्रकार आप धीमे धीमे यहाँ पे भी क्या हो रहा है, गति कर रही है। तो ये किसके कारण हो रहा है मुख्यतः, ये आप देखोगे इसको किसके कारण हो रहा है, due to force of gravity, due to किसके कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, ये तीन प्रकार से होता है जो mass movement होता है, जो वृहद संचलन होता है, कितने प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, तीन प्रकार से देखने को मिलेगा। मंद संचलन जिसको slow movement कहा जाता है, तीव्र संचलन जिसको आ, क्या कहा जाता है, जिसको rapid movement कहा जाता है, और भूस्खलन जिसको लैंडस्लाइड कहा जाता है। इसमें से एक नाम से आप बहुत अच्छी तरीके से परिचित होंगे, भूस्खलन, लैंडस्लाइड। लेकिन लैंडस्लाइड से पहले या लैंडस्लाइड बहुत तेजी से होती है, उससे पहले भी दो और संचलन होते हैं, इनको क्या कहा जाता है, मंद और तीव्र, स्लो और रैपिड। ये किसके आधार पर विभाजित करें हमने, गति के आधार पर करें, नाम बता रहे हैं। अच्छा, गति किस पे डिपेंड करेगी, तो आपको पता होना चाहिए जो गति है वो किस पे डिपेंड करेगी, ढाल पे।
कैसा ढाल है, या मैं कहूँ कैसा स्लोप है। मान लीजिए कोई पर्वत बिल्कुल इस प्रकार है, एक पर्वत इस प्रकार है, एक पर्वत इस प्रकार है और एक पर्वत इस प्रकार है। तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो भी अवसाद नीचे की ओर आएंगे, अभी जो भी डेब्री है, जो भी जो मलबा है वो नीचे की ओर आएगा, वो इनके मुकाबले धीमे आएगा। मान लेते हैं इसका नाम देते हैं ए, इसका नाम देते हैं बी, इसका नाम देते हैं सी। तो ए से जो मलबा नीचे की ओर आ रहा है उसकी गति कैसी होगी? उसकी गति कम होगी इसके मुकाबले, बी के मुकाबले, और बी की गति कम होगी किसके मुकाबले? सी के मुकाबले। ये किसके आधार पे हमने देखा? ये हमने देखा ढाल के आधार पे। किसके आधार पे? ढाल के आधार पे, या मैं कहूँ स्लोप के आधार पे। यहाँ पे ढाल मंद है, यहाँ पे जो है वो ढाल कैसा है? मंद है, और यहाँ पे है आपको तीव्र ढाल देखने को मिल रहा है। आगे की ओर बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं मंद संचलन की। ये कहाँ पे देखने को मिलेगा? मध्यम ढलान पर। शैल मध्यम ढलान पर आपको कौन सा संचलन देखने को मिलेगा? आपको मंद संचलन देखने को मिलेगा। अच्छा, इसके भी कुछ पार्ट होते हैं। कौन कौन से इसके पार्ट होते हैं? इसके पार्ट होते हैं मृदा सर्पण, टेलस सर्पण, चट्टान सर्पण या भूमि सर्पण। हमारे लिए सिर्फ एक जरूरी है, सॉलिड सॉइल क्रीप, या जिसको कहा जाता है मृदा सर्पण। अब क्या होता है ये मृदा सर्पण, इसको समझते हैं। इसको परिभाषा से पहले इसके डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। आप मान लीजिए आप कभी मसूरी घूमने गए, मसूरी को पर्वतों की रानी कहा जाता है, पहाड़ों की रानी है मसूरी। आप मसूरी घूमने गए, मान लीजिए आप कक्षा दस में थे जब मसूरी घूमने गए, और आपने एक पहाड़ पे देखा कि एक पेड़ है और पेड़ के बिल्कुल करीब करीब यहाँ पे एक क्या है, टावर लगा हुआ है। वो किसी का भी हो सकता है, किसी मान लीजिए यहाँ पे बीएसएनएल का कोई टावर लगा हुआ था, मोबाइल का नेटवर्क का, और उसके बिल्कुल पास में यहाँ से एक रोड गुजर रही थी, ठीक है। और ये बिल्कुल आपने देखा बहुत ऊंचाई पे था। आप कक्षा दस में थे और आप कक्षा दस में थे मान लीजिए 2010 में, और अब हो चुका है 2023, और 2023 में आपका प्री बहुत अच्छा हुआ, और प्री के बाद आपको लगा कि यार मुझे दो चार दिन का रेस्ट लेना चाहिए, तो दो चार दिन का रेस्ट लेने के लिए आप फिर से कहाँ चले गए? मसूरी चले गए। तो आपने उस समय 2010 में भी फोटो ली थी अपनी, और उसी जगह पे आपने सोचा मैं 2023 में भी फोटो लेता हूँ। तो आप पाएंगे कि ये जो इतनी ऊंचाई पे स्थित थे ये पहाड़, ये टावर और ये रोड, ये धीमे धीमे आपको हो सकता है जब 2023 में आप पहुंचे हो तो ये टावर यहाँ पे आ गया हो, ये जो पेड़ आपको देखने को मिल रहा है इस प्रकार का, ये पेड़ यहाँ पे हो, और ये रोड टूट गई हो, और हो सकता है रोड का निर्माण फिर से करवा दिया हो, लेकिन ये रोड के उस तरफ थे पहले, अब रोड के इस तरफ आ गए। ऐसा क्यों हुआ?
ये इस कारण हुआ कि जो मिट्टी है या जो शैल है, यहाँ पे जो भी अवसाद है वो गति कर रहे हैं, लेकिन वो गति कैसी हो रही है, बहुत धीमी गति हो रही है। कैसी गति हो रही है, बहुत धीमी गति हो रही है। इतनी धीमी कि आपको इसको ऑब्जर्व करने में कितना समय लग गया, तेरह साल लग गए कि ये देखने में इसमें गति हो रही है। तो इस प्रकार का अगर संचलन हो रहा है तो उसको आप क्या कहोगे, उसको आप सॉइल क्रीप कहोगे, मृदा सर्पण कहोगे। अब इसके डेफिनेशन आप देखिए, मृदा सर्पण में शैल चूर्ण, शैल चूर्ण का मतलब वही डेबरी मलबे, और मृदा का गुरुत्वाकर्षण शक्ति के प्रभाव में ढाल के सहारे ऊपर से नीचे की ओर धीरे धीरे, ये इंपॉर्टेंट शब्द है यहाँ पे, धीरे धीरे स्थानांतरण होता है। मृदा सर्पण की तरह मृदा में अनवरत वृहद संचलन को कहा जाता है। यहाँ पे एक और बात याद रखने की कि कहाँ पे होगा, जिसमें मृदा आर्द्रता के विस्तारण से प्रत्येक मृदा का कण उसके स्थान से क्या होता रहता है, विस्थापित होता रहता है। पहले मान लीजिए मृदा का ये कण यहाँ पे था ए वाली जगह पे, अब आप 10 साल बाद गए वो बी वाली जगह पे पहुंच गया, लेकिन बहुत धीमे धीमे हो रहा है ये। तो जब बहुत धीमे धीमे हो रहा है तो इसको आप सॉइल क्रीप कहोगे, इसको आप मृदा सर्पण कहोगे। अब बात करते हैं तीव्र तीव्र संचलन की, या कहूँ जिसको rapid movement. अब क्या हुआ होगा, वो जो स्लोप है, वो जो ढाल है, वो अब उसके मुकाबले तीव्र हो चुका होगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक और बात याद आपको रखनी है कि ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा, जो प्रदेश कैसे हैं, आर्द्र जलवायु वाले प्रदेश हैं। आर्द्र जलवायु वाले क्यों होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो मिट्टी आपको देखने को मिलेगी वो कैसी देखने को मिलेगी, वो जल से संतृप्त आपको देखने को मिलेगी। वाटर का कंसंट्रेशन उसमें बहुत ज़्यादा अब मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आपको इसमें जो प्रवाह देखने को मिलता है उसको कहते हैं पंक प्रवाह, या इसको कहा जाता है मड फ्लो। अब इसकी परिभाषा देखने से पहले इसके डायग्राम से इसको समझ लेते हैं कि कैसे होता है मड फ्लो। बारिश हो रही है, बारिश हो रही है और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है ये नीचे धंस के आगे की ओर चला गया है। जब आगे की ओर गया इस वजह से क्या हुआ, यहाँ पे धसाव की जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। लेकिन कब हो पाता है ये, जब बारिश हुई है। बारिश होती है तो मिट्टी जो होती है वो क्या हो जाती है, संतृप्त हो जाती है। क्या हो जाती है, संतृप्त हो जाती है। किससे, पानी से। और पानी से जब संतृप्त हो गई तो जो फ्रिक्शनल फोर्स है, जो घर्षण का जो बल लग रहा था पहले, अब वो कम हो जाता है। अब पानी जो है वो ल्यूब्रिकेशन का काम करता है। पानी कैसे काम करेगा, पानी ऐसे काम करेगा कि जो घर्षण है उसको पानी ने क्या कर दिया, कम कर दिया। पहले घर्षण बहुत ज्यादा था, बहुत ज्यादा था, इस वजह से खिसक नहीं पा रहा था आगे, लेकिन अब पानी ने ल्यूब्रिकेशन के ऐसे काम करा तो इस घर्षण के बल को कम कर दिया। अब इसने क्या करा, गति आगे कर दी। लेकिन ये कभी हो पाएगा जब पानी, मिट्टी कैसी हो चुकी है, संतृप्त हो चुकी है पानी से।
अब परिभाषा देखते हैं। वृक्ष आवरण के अभाव एवं भारी वर्षा के कारण अपक्षयित पदार्थों को मोटे संस्तर जल से संतृप्त हो जाते हैं एवं धीरे धीरे अथवा तीव्रता से निश्चित वाहिकाओं के सहारे नीचे की ओर प्रवाहित होने लगते हैं। इस प्रवाह इस प्रवाह को या इस प्रकार के संचलन को आप किस प्रकार का संचलन कहोगे? पंक प्रवाह कहोगे, मड फ्लो कहोगे। अब देखो इसको अंग्रेजी में अगर आप नाम देखोगे तो क्या है? Mud flow. मड जनरली हम लोग किसको कहते हैं? कीचड़ को कहते हैं। कीचड़ कब बनता है? जब पानी और मिट्टी एक साथ मिलती है। तो आपको कभी याद ना आए कि मड फ्लो या पंक प्रवाह क्या है, तो ऐसे याद रखना कि कीचड़ में मिट्टी होती है, कीचड़ में पानी भी होता है। तो पानी से जब संतृप्त हो गए, संतृप्त हो गए तो क्या होगा? पानी घर्षण को कम कर देगा और घर्षण कम जैसे ही हुआ तो क्या होगा? बहुत तेजी से नीचे की ओर खिसक जाएगा और यहाँ पे धसाव जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो ये डायग्राम आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आगे की ओर चलते हैं और जो लास्ट है जिसको भूस्खलन या जिसको लैंडस्लाइड कहा जाता है, ये हालांकि हम लोग बहुत अच्छे से आपदा प्रबंधन में भी पढ़ेंगे। और आप देखोगे कि जो हमारे उत्तरी राज्य हैं, जैसे आप देखोगे जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर हालांकि कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश, हिमालय, उत्तराखंड, उसके अलावा आप चले जाओ सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, और जो नॉर्थ ईस्ट वाले जो राज्य हैं वहाँ पे भी जनरली घटनाएं आपको देखने को मिलती है, इनको भूस्खलन कहा जाता है। भूस्खलन में क्या होता है? बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा हिस्सा और बहुत तेजी के साथ क्या होता है, नीचे की ओर आ जाता है। क्यों आता है वो नीचे की ओर? किसके कारण? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो आता है। भूस्खलन अपेक्षाकृत कैसा होता है? तीव्र संचलन है। इसमें चट्टानों का एक बड़ा भाग नीचे की चट्टानों को एक स्पष्ट सतह पर अलग होकर तीव्र गति से ढाल के सहारे स्खलित करता है, स्लाइडिंग करने की कोशिश करता है। और अगर जो ढाल है वो काफी तीव्र है तो ये काफी विध्वंसक हो सकते हैं, काफी डिजास्टर ये कर सकते हैं। इसमें इस प्रकार की आपको लैंडस्लाइड देखने को मिलेगी। पर्वत का एक हिस्सा है जो आप देखोगे पहले यहाँ पे लगा हुआ होगा शायद, लेकिन वो खिसक के अब कहाँ गया है, वो नीचे की ओर खिसक गया है। तो इस प्रकार को, इस प्रकार बहुत तेजी से ये आया, इसको क्या कहा जाता है? लैंडस्लाइड इसको कहते हैं या भूस्खलन इसको कहते हैं। तो हमने देखा था मंद जो होता है, जो एकदम स्लो movement होता है, उसमें हमने सॉइल क्रीप पढ़ा। rapid movement में हमने क्या पढ़ा? पंक प्रवाह पढ़ा, जिसको मड फ्लो भी कहा जाता है, जब संतृप्त हो गई पानी से। और लास्ट जो भूस्खलन है, जो लैंडस्लाइड है, उसमें बहुत तेजी से जो अवसाद है वो नीचे की ओर गति करेंगे। ये यही है क्या mass movement है। और ये mass movement में आपको परिभाषा में एक शब्द जो है वो याद रखना, कौन सा? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण हो रहा है, अन्य कोई कारक यहाँ पे कार्य नहीं कर रहे हैं। और जब आपको लगे ना कि कोई ऐसा शब्द है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हो सकता है कि आपके साथ में जो वो मुख्य परीक्षा का जब आप उत्तर लिखें और आपके साथ वाला बच्चा इस शायद शब्द को मिस कर देगा, तो ऐसे शब्द जो आपको आपको लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है उनके नीचे क्या करा करें आप, हमेशा अंडरलाइन करा कर दीजिए। और ज़रूरी नहीं कि अंडरलाइन आप किसी दूसरे पेन से करें, है ना। आप अगर नीले पेन से उत्तर लिख रहे होंगे आप वहाँ पे, तो बिल्कुल नीले पेन से ही नीचे क्या करना है, अंडरलाइन करना है। और ऐसे अंडरलाइन नहीं करनी है। कई बार क्या होता है, हम अंडरलाइन करते करते अपनी भावनाओं में खो जाते हैं। आपने लिखा गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण आपने लिखा और इस प्रकार अंडरलाइन कर दी, लेकिन कई बार हम क्या करते हैं, ऐसे अंडरलाइन करते हैं। ऐसे करने की आवश्यकता नहीं है। आपने एक बार अंडरलाइन करी, वो जो एग्जामिनर है जो आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको समझ में आ जाएगा कि आप बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये मेरे को आता है और ये उस एग्जामिनर को पढ़ना है और इस बेसिस पे वो आपको नंबर देगा। तो ये क्या होता है, भूस्खलन होता है, ये होता है लैंडस्लाइड होता है। ये काफ़ी तीव्र होते हैं, काफ़ी तीव्र होते हैं। और अगर ये जो ढाल है, जिस ढाल के नीचे आप सोचिए कोई हाईवे गुजर रहा होता है यहाँ से, या कोई बस्ती होती, तो बस्ती नीचे दब जाती है लैंडस्लाइड के नीचे। तो जनरली ये होता क्यों है, ये मन, हालांकि ये नेचुरल तो है ही, प्राकृतिक तो है, लेकिन मनुष्य ने भी बहुत सारी ऐसी गतिविधियां कर दी हैं। पहाड़ों से क्या करा हमने, पेड़ हटा दिए, पहाड़ों में हम लोग जो खनन है वो करना शुरू कर दिए। पहाड़ों पे जब हम ट्रेन गुजारते हैं, ट्रेन की पटरी पे का काम होता है, तो वहाँ उस सब के भी ये स्थिति उत्पन्न हो जाती है। हाईवे जब बनते हैं वहाँ पे भी, हाईवे जो प्रोजेक्ट है वहाँ पे भी आपको भूस्खलन जैसी स्थिति देखने को मिल जाती है। इससे बचने के लिए आप देखेंगे कि आ, क्या बनाया जाता है, इसके जो पहाड़ जहाँ पे हाईवे गुजर रहा है इसके बिल्कुल ऊपर जो भी पहाड़ है उस पर क्या करते हैं, अगर ऐसा लगता है कि वहाँ पे लैंडस्लाइड हो सकती है, लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है, तो वहाँ पे आप देखोगे लोहे के बड़े बड़े जाल लगा दिए जाते हैं। और जो हाईवे है उसके सहारे आप देखोगे क्या बड़ी बड़ी जो लोहे की वो होती हैं चद्दर, उस प्रकार बिछा दिया जाता है। इससे डायरेक्ट जो बड़ी बड़ी चट्टानें हैं वो कहाँ पे ना आ जाए, हाईवे पे ना आ जाए, जिससे कोई गाड़ी को नुकसान ना हो जाए। तो इस प्रकार इसका ध्यान रखा जाता है। हालांकि हम बहुत अच्छे से आपदा प्रबंधन, डिजास्टर मैनेजमेंट में सब चीज़ें पढ़ेंगे, लेकिन इसीलिए आप आप समझ पाओगे कि डिजास्टर मैनेजमेंट से पढ़ने से पहले या एनवायरनमेंट पढ़ने से पहले, पर्यावरण पढ़ने से पहले क्यों भूगोल पढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट चलते हैं और आखिरी इस स्लाइड है इस चैप्टर की। ये मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, ये मैं आपको समझाऊंगा नहीं, ये सिर्फ क्या है, अपक्षय, अपर्दन और वृहद संचलन, इन तीनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। कोशिश आपको ये करनी है कि आप ये स्लाइड पहले ना देखें, आप अपनी ही कॉपी में, अपनी कॉपी में आपको क्या करना है, आपके नोट्स इस प्रकार होने चाहिए जैसे कल भी मैं बता रहा था, अपक्षय, अपर्दन, एक तरफ आपने बना लिया, दूसरी तरफ आपने वृहद संचलन के नोट्स बना लिए। यहाँ पे नाम लिखे होंगे और यहाँ पे डायग्राम होगा, नाम डायग्राम, नाम डायग्राम। इसी प्रकार अपक्षय, अपरदन, वृहद संचलन। जो कॉपी का ये वाला हिस्सा होगा आपका, इसमें आपको इस प्रकार टेबल बनानी है। यहाँ पे लिखना है अपक्षय, अपरदन, वृहद संचलन। एक एक शब्द में आपको इन तीनों के बीच में अंतर बताने हैं और वो शब्द ऐसे होने चाहिए कि वो सिर्फ आपको समझ में आए, है ना। हम नोट्स बनाते समय हम हमको ऐसा लगता है कि हम इतने अच्छे नोट्स बनाए, अच्छे नोट्स बना के करना क्या है, बाजार में हमको बेचने हैं नहीं। जब बाजार में नहीं बेचने तो हमको ऐसे शब्दों का प्रयोग करना है जो सिर्फ आपको समझ में आए। अगर आपका दोस्त भी आपके नोट्स ले जा रहा है तो उसको भी समझ में ना आए। इस प्रकार से आपको नोट्स बनाने हैं ताकि आपके नोट्स चोरी ना हो। तो ये यहाँ पे हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है और इनकी पीडीएफ आपको पता ही है, अपने चैनल पर मिल जाएगी। आ, आपका चैनल है कौन सा, Mukul Bhardwaj Geography के नाम से। बैच फोर में एडमिशन अगर आपको लेना है जल्दी उसके एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। आपको कोड यूज़ करना है, कोड एम बी लाइव, और जैसे ही आप कोड एम बी लाइव यूज़ करोगे तो प्राइस कितनी हो जाएगी उसकी, अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये उसकी प्राइस हो जाएगी। तो जल्दी करना है अगर 2024 में एडमिशन लेना है तो इससे अच्छा और इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके लिए और कोई नहीं हो सकती। तो मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, एक नए चैप्टर के साथ। तो क्या करना है, पहले से ही अपने दोस्तों को शेयर कर देना है कि एक नया टॉपिक शुरू होने जाना है, एक नया इम्पॉर्टेंट टॉपिक शुरू होने वाला है, तथा लाइक कर देना है और इस वाले सेशन को भी क्या करना है, आपको शेयर करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। अपना ध्यान रखिए, नोट्स बनाइए, रिवाइज करिए। मिलते हैं कल, तब तक जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.